Hello students, welcome back to sociology classes. Today our topic is difference between community and the association. Okay, समिति क्या होती है? समिति व्यक्तियों का कोई भी वह समूह है जो किसी विशेष उद्देश्य अथवा उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए संगठित होते हैं। तो समिति क्या है? व्यक्तियों का कोई भी वह समूह है जो किसी विशेष उद्देश्य अथवा उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए संगठित होते हैं। Okay, according to the Bogardus, according to the Bogardus, the definition of the association. Okay, an association is a group organized for the pursuit of an interest or group of a interest in the common. Okay, by MacIver and Page. This is a definition of the uh, association. An association is a group organized for the pursuit of an interest or group of interest in the common. And the in the other in the other word, we can say that an association is a group of social beings related to one another by the fact that they possesses or have a institute in common or organization with a view to securing a specific ends. Okay, so uh, why Ginsberg? It's the definition of the association. तो एसोसिएशन क्या है? What is the mean of the association? समिति क्या है? किसी विशेष उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए मिलजुल कर कार्य करने वाले व्यक्तियों के समूह को हम क्या कहते हैं? समिति कहते हैं। Okay, and according to Ginsberg, किन्हीं निश्चित उद्देश्य को पूरा करने के लिए जब कुछ व्यक्ति सहयोग के आधार पर एक संगठन की स्थापना करते हैं तब इसी संगठन को हम समिति कहते हैं। Okay, an association is a group organized for the pursuit of an interest. An association is a group organized for the pursuit of an interest or group of interest in the common. Okay. Now we start the difference between community and association. समिति की अवधारणा से यह स्पष्ट हो जाता है कि समिति की प्रकृति समुदाय से बहुत भिन्न है। ओके, समिति की अवधारणा से यह स्पष्ट हो जाता है कि समिति की प्रकृति समुदाय से बहुत भिन्न है। यह सच है कि समिति और समुदाय दोनों ही व्यक्तियों के समूह है। ओके, समिति और समुदाय दोनों ही व्यक्तियों के समूह हैं, लेकिन इनके ढांचे और प्रकृति से बहुत भिन्नता देखने को मिलती है। इन भिन्नताओं को निम्नांकित रूप से समझा जा सकता है। ओके, तो समुदाय और समिति। ओके, समुदाय क्या है? एक बड़ा मानव समूह है। समुदाय एक बड़ा मानव समूह है जो एक निश्चित क्षेत्र के अंदर निवास करता है। ओके, और समिति का कोई निश्चित क्षेत्र नहीं होता है। एक समिति के सदस्य एक दूसरे से कितने ही दूर के निवासी हो सकते हैं। ओके, तो समिति और समुदाय में क्या अंतर होता है? समुदाय क्या है? एक बड़ा मानव समूह होता है। ओके, जो एक निश्चित क्षेत्र के अंदर निवास करता है। और समिति क्या है? समिति कोई निश्चित क्षेत्र नहीं होता, समिति का कोई निश्चित क्षेत्र नहीं होता है। एक समिति के सदस्य एक दूसरे से कितने ही दूर के निवासी हो सकते हैं। एंड सेकंड पॉइंट है आपका, स्पष्ट है कि समुदाय का आकार तुलनात्मक रूप से बड़ा होता है। समुदाय का आकार कैसा होता है? तुलनात्मक रूप से बड़ा होता है। समुदाय का आकार तुलनात्मक रूप से बड़ा होता है। और समिति तुलनात्मक रूप से एक छोटा संगठन है, क्योंकि इसके सदस्यों की संख्या अधिक होने से, क्योंकि इसके सदस्यों की संख्या अधिक होने से संगठन को प्रभावपूर्ण बनाना कठिन हो जाता है। ओके, तो समिति समुदाय का आकार तुलनात्मक रूप से बड़ा होता है और समिति का आकार तुलनात्मक रूप से छोटा होता है। ओके, समुदाय का विकास स्वतः ही होता है और समिति का विचारपूर्वक होता है। समुदाय का विकास कैसा होता है? स्वतः ही होता है। समिति की विचारपूर्वक स्थापना की जाती है। ओके, एंड नेक्स्ट है, व्यक्ति एक समय में एक ही समुदाय का सदस्य बन सकता है, लेकिन समिति में ऐसा नहीं है। समुदाय में क्या होता है? व्यक्ति एक समय में एक ही समुदाय का सदस्य बन सकता है, लेकिन समिति की सदस्यता इस अर्थ में बहुमुखी है कि व्यक्ति एक साथ अनेक समितियों का सदस्य भी बन सकता है। ओके ओके, नेक्स्ट है आपका, समुदाय तुलनात्मक रूप से एक स्थायी समूह है क्योंकि इसकी विशेषताओं में होने वाला परिवर्तन बहुत कम और धीरे-धीरे होता है। ओके, तो समुदाय तुलनात्मक रूप से एक स्थायी समूह है क्योंकि इसकी विशेषताओं में जो भी परिवर्तन होता है वो बहुत ही कम और धीरे-धीरे होता है, जबकि समिति की प्रकृति तुलनात्मक रूप से अस्थायी होती है क्योंकि हितों या उद्देश्यों के बदलने के साथ ही समिति का रूप बदल जाता है। ओके, समिति की प्रकृति तुलनात्मक रूप से अस्थायी होती है क्योंकि हितों या उद्देश्यों का, उद्देश्यों के बदलने के साथ ही समिति का रूप कैसा हो जाता है? चेंज हो जाता है, मतलब बदल जाता है। अब नेक्स्ट है, समुदाय स्वयं में एक पूर्ण और आत्मनिर्भर इकाई है। समुदाय स्वयं में एक पूर्ण और आत्मनिर्भर इकाई है और एक समुदाय में अनेक समितियाँ विद्यमान होती हैं। मतलब समुदाय क्या है? देखिए, एक पूर्ण और आत्मनिर्भर इकाई है और एक समुदाय में अनेक समितियाँ भी विद्यमान होती हैं। और समिति क्या है? समिति किसी समुदाय का एक छोटा सा अंग है और यह समुदाय के विभिन्न उद्देश्यों को पूरा करने का साधन है। ओके, अब नेक्स्ट है आपका, समुदाय का एक प्रमुख तत्व इसके सभी सदस्यों में सामुदायिक भावना अथवा दृढ़ हम की भावना का होना है। और समिति क्या है? एक हित प्रधान संगठन है जिसमें प्रत्येक सदस्य दूसरे से दिखावटी संबंध रखता है। ठीक है, तो समुदाय क्या है? समुदाय जो है उसका एक प्रमुख तत्व इसके सभी सदस्यों में सामुदायिक भावना अथवा दृढ़ हम की भावना का होना है। और समिति का एक हित प्रधान संगठन है जिसमें प्रत्येक सदस्य एक दूसरे से दिखावटी संबंध रखते हैं। ओके, अब है आपका नेक्स्ट पॉइंट है, समितियों का समाजशास्त्रीय महत्व, समिति का महत्व, ओके, समिति का समाजशास्त्रीय महत्व। समिति और समुदाय के उपर्युक्त अंतरों के बाद, समिति और समुदाय के उपर्युक्त अंतरों के बाद यह ध्यान रखना आवश्यक है कि समिति और समुदाय एक दूसरे के पूरक हैं। कि समिति और समुदाय एक दूसरे के पूरक हैं। मेकाइवर का कथन है, मेकाइवर का कथन है कि समिति एक समुदाय नहीं है बल्कि समुदाय के अंतर्गत ही एक संगठन है। ओके, तो मेकाइवर का कथन क्या है कि समिति क्या है, एक समुदाय नहीं है। समिति एक समुदाय नहीं है बल्कि समुदाय के अंतर्गत ही एक संगठन है। ओके, यह कथन जहाँ एक और समिति और समुदाय के अंतर को स्पष्ट करता है, वहीं इनकी पारस्परिक निर्भरता भी, निर्भरता पर भी प्रकाश डालता है। इसका तात्पर्य यह है कि एक समुदाय के अंदर विद्यमान अनेक समितियों के द्वारा ही उन लक्षणों को प्राप्त किया जाता है जिन्हें समुदाय के लोग अपने लिए महत्वपूर्ण समझते हैं। दूसरी ओर विभिन्न समितियों की कार्यकुशलता के आधार पर ही उनसे संबंधित समुदाय का एक विशेष स्वरूप बन जाता है। इस दृष्टिकोण से समितियां समुदाय के विकास का एक प्रभावपूर्ण माध्यम है। Okay, now we start the importance of the association in the sociology. Okay, sociological importance of association. हमारे सामाजिक जीवन के लिए समितियां बहुत महत्वपूर्ण हैं। हमारे सामाजिक जीवन के लिए समितियां कैसी हैं? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। विभिन्न समितियां युक्ति और सामाजिक व्यवस्था के लिए इतने महत्वपूर्ण कार्य करती है कि उन्हें सामाजिक जीवन की एक आवश्यकता के रूप में देखा जाता है। इन्हीं कार्यों, इनके कार्यों अथवा महत्व को निम्नांकित क्षेत्र में देखा जा सकता है। ओके, फर्स्ट है आपका सर्वप्रथम समितियां आवश्यकताओं की पूर्ति का महत्वपूर्ण साधन है। फर्स्ट क्या है? समिति आवश्यकताओं की पूर्ति। ओके, तो ये समिति क्या है? आवश्यकताओं की पूर्ति है और आवश्यकताओं की पूर्ति का महत्वपूर्ण साधन है। कोई भी व्यक्ति अपनी सभी आवश्यकताओं को अकेले पूरा नहीं कर सकता। एक समिति के रूप में जब बहुत से लोग किसी सामान्य उद्देश्य को पूरा करने के लिए संगठित होते हैं तो ऐसे संगठन की सहायता से ही विभिन्न आवश्यकताओं को पूरा करना सरल हो जाता है। अब नेक्स्ट है आपका समितियां व्यक्तित्व के विकास का आधार है। समितियां व्यक्तित्व के विकास का आधार है। सभी समितियां अनुशासन और व्यवहार के कुछ नियमों पर आधारित होती हैं और इनकी सहायता से व्यक्ति नियमबद्ध रूप से व्यवहार करना सीखता है और यही सीख व्यक्तित्व को विकसित करती है। ओके, अब नेक्स्ट है आपका पारस्परिक सहयोग। पारस्परिक सहयोग।
पारस्परिक सहयोग को बढ़ाने में भी समितियों की भूमिका महत्वपूर्ण होती है भाई। सभी समितियाँ एक दूसरे से भिन्न विचारों, संस्कृतियों तथा धर्म के लोगों को एक दूसरे के निकट संपर्क में लाती हैं। इसके फलस्वरूप समाज में संघर्ष की अपेक्षा सहयोग की प्रक्रिया अधिक प्रभावपूर्ण बन जाती है। ओके, अब नेक्स्ट है आपका जनमत का निर्माण। क्या है? जनमत का निर्माण। जनमत का निर्माण करना ये भी समितियों का प्रमुख कार्य है। जनमत का निर्माण भी समितियों का प्रमुख कार्य है। समाज में जिन विषयों को महत्वपूर्ण समझा जाता है, समितियाँ अपने सदस्यों को उन विषयों के प्रति जागरूक बनाती हैं। मतलब समाज में जो विषय ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो समिति क्या करती है, समिति जो है वो अपने सदस्यों को, जो उसके मतलब समिति के जो मेंबर्स होते हैं, मेंबर्स ऑफ द एसोसिएशन, तो जो समिति के जो मेंबर्स होते हैं वो उन विषयों के प्रति जागरूक बनाते हैं। ठीक है, उन विषयों के प्रति जागरूक बनाते हैं। इसी जागरूकता से जनमत का निर्माण होता है। वर्तमान लोकतांत्रिक समाजों में यही जनमत सरकार और अधिकारियों के निर्णयों को भी प्रभावित करता है। ठीक है, अब समितियाँ, अब जैसे अब देखिए इस समय क्या हो रहा है, किस विषय पर ज़्यादा जागरूक हो रही है समाज हमारा, किस पर जागरूक हो रहा है? योगा पर। क्यों? क्योंकि हमें हेल्दी और फिट रहने के लिए हमें योगा करना चाहिए। आजकल का आजकल का जो समाज है वो किस पे डिपेंड होता जा रहा है? दवाइयों पे होता जा रहा है, कितनी डिसीज होते जा रही हैं, बीमारियाँ होती जा रही हैं। लेकिन व्यक्ति को हेल्दी और फिट रहने के लिए हमें योगा अपनाना चाहिए। तो योगा भी अपने सदस्यों को उन विषयों के प्रति जागरूक कर रहा है। ठीक है, तो इस समिति में क्या होता है, मतलब अपने सदस्यों को उन विषयों के प्रति जागरूक भी बनाते हैं। इसी जागरूकता से जनमत का निर्माण होता है। समितियां नेक्स्ट है सामाजिक मूल्य और सामाजिक प्रतिमानों की निरंतरता। समाज समितियाँ उन लक्ष्यों को लेकर संगठित होती हैं जिन्हें एक समाज में महत्वपूर्ण समझा जाता है। इससे सामाजिक मूल्य और सामाजिक प्रतिमानों की निरंतरता बनी रहती है। इसी कारण समितियों को समाजीकरण का एक प्रमुख साधन कहा जाता है। Okay, so this is the sociological importance of the association and the next topic tomorrow, institution. Thank you for watching this YouTube channel.